मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेस्ट आपको मिलें इसके लिए बैल आइकन जरूर दबाईएगा आप सभी को मेरी धेर सारी शुब कामना आए लिखना तो सबको समझ आया होगा कैसे लिखते हैं है बता कैसे लिखेगी अंसर आच नंबर में आएगा तो क्या कोशिस करेंगी क्या होना चाहिए क्या कैसे पॉइंट लिख होगे हाँ बोलने लगे वाले बिल्कुल ने बोलती है और क्या करेंगे लिए फिर तो पता है नहीं हो यह बता संकोच में क्यों हो जाती है बताएगा देखो या तो तुम डारेक्ट आना ऐसे ए मलब पॉइंट वाइस लिखते हो ठीक है डारेक्ट पॉइंट बना देते हो ऐसे भी तो था पॉइंट बना देतों डारेक्ट जो पहले तुम बहुत करते थे तुम्हारी खून के अंदर था पॉइंट बनाना ठीक फिर तुम इस पर आ गए हैं ना यह सब इस पर आ गए सूरच चांद बनाने पर ऐसे इस पर आ गए ना इसके अलावा एक क्या होता है डारेक्ट कहानी लिख दो नीबंद टिपनी करनी होती है गलत कोई सा नहीं होता कोई बात नहीं है तोड़ी भूगम पागया ता वाई आ गए हैं इतनी टैंसन यह उतर गया सुनों इन तीनों में से कोई सा किसी भी तरीके से लिख सकते हो ठीक है लास्ट टाइम है इसलिए बता रहा हूं किसी भी तरीके से लिख सकते हो और मैं यह नहीं बोलूंगा कि इस तरीके से लिखो तभी नंबर मिलें क्योंगी मेरे को नहीं पता कि मेरा दोस्त चाक कर रहा है मेरा दुश्मन चाक कर रहा है ठीक है हमें क्या पता है इतने साथ टीचर में से कौन सा टीचर चाहिए कर रहा है कोई ऐसा टीचर हो जिसको कोई भी चीज पसंद ना हो लिखाई क्यों मेरे कुछ से नफराता है चैक करना पड़ रहा है काटने वाला तो देखो नंबर कहीं भी काट देगा लेकिन तुम ऐसे ऐसर लिखना है जैसा कि तुम चाहते हो कि दूसरा तुमारे लिए आंसर लिखे समझारा है कैसा अगर तुम टीचर हो तो तुम्हें कैसे ऐसे पसंद आएंगे ठीक है वह सोचकर आंसर लिखना और सोचने में पूरे गंटा मतलगा थे ना पेपर कता में तुम सोची रहे हो कि अच्छे सोच के लिखूंगी बेशक से एक लिखूंगी ऐसा नहीं करना ठीक अर्यों डी जनुरियों में कब कौन सा सम्मेलन हुगा परियावरण वाले चैप्तर में से तुम से उसके परियावरण का पूछेगा ठीक है तो दो तीन बड़े-बड़ी हुए जैसे एक तो रिय डी जनुरियों में क्या हुआ है प्रित्वी सम्मेलन हुआ था ना उन्नीस सो बांडवे में और वो मांट्रियल नयाचार प्रियावरण से संब्द देखने लग गई थी वह देखने लग गए थे कि यह लड़ाई जगड़े से ज्यादा इंपोर्टेंट और सारी चिंता है जैसे कि परियावरण गुलोबल वर्मिंग ठीक है और जंगलों का कटना नदियों का सुखना तो लोगों को और मलब की लोगों को क्योंकि लगतार सूखा पड़ने लग गया था ठीक है और नहीं बीमारी आने लग गए थी तो उनको एसास होने लग गया था कि जितना हम लड़ रहे ना इससे ज्यादा इंपोर्टेंट और भी चीज़ा है दर्ती पर इसलिए फिर नहीं नहीं तरह के संबेलन करने लग जब कोई सोसाइटी में हाट अटेक से मर जाता है तभी तो लोग है रियोडी जैनेरियो ठीक है जैनेरियो बोलते है इसको 1992 में सहयुक्ति राष्टे संका पर्यावरन और विकास के मुद्धों पर केंद्रित प्रिद्वी सम्मेलन हुआ ठीक है सवाल आ सकता है कि 1980 के दर्सक में या नव युक की सुरूआत में यह जो नया समया है यह समका समकालिन होते हैं तो समकाले विस्व में आज के खत्रे क्या है जैसे सुरक्षा की परामपरिक धारना होती है ना उससे भी जोड के पूछ सकता है तो प्रामपरिक धारना में नए खत्रे जो पहले से नहीं थे अब नहीं खत्रे पहले थे लेकिना मुशको खत्रा यहीं लेकि थे शोला साल का होना भी खत्रा मानते थे इस सोला 17 साल का खत्रा हां वह जींशर मानते Idash хотел muscle के भी करदे दे 시간이 और जिसको जादा लगता था घ्राव दियात में जल्दी खत्रे आ जाते हैं तो बार भी कर देदें के खत्रों से जल्दी बच जाए ठीक आज देखो 25 के हो जाए यह इतना तो साफ समझाएगा उसके अंदर लिख रखावा परियावरन को बचाने की उपाए उपाए मतलब तो जानते हो ना अगर उपाए पूछे कुछ नहीं तो जितना आपको लग रहा है कि मेरे को क्या करना परियावरन के लिए वह सारी बाते उसमें गुषेड दो और इस प्रोटोकल किसी लिए अधर रही ना तो फिर अंटाक्टिका के लिए कौन से संद्धिय थी अंटाक्टिका उसका अलग नाम है ठीक है फिर अलग नाम होगा बाई मेरे को इतना याद नहीं ना मैं तो कवर लेके चलता हूं तुम्हें समझाने के लिए मेरा पेपर नि चीजे वह तुम्हें लिखनी है कि जो नया विशु है उनको इन खत्रों की चिंता है इसलिए दिरे दिरे इन मुद्दों को उठा रहा है और इन मुद्दों को उठाने का सबूत क्या है मोट्रिया नया चार हो गया क्योटो प्रोटोकोल हो गया 1922 का प्रतिवी सम्मेलन हो उसके बाद अपने देश के बारे मेंक्विदान नमोगमगा को दाप करने के लिए यमुन को साफ करने Kings dell फैसा मतलिकना उपակ के अंदर जंगल करे जा रहे हैं है् गई है ना तुम यार मेरा कॉंफिदेंस मत गिराय करो कैमरे के पर मैं सही हूं ना मॉल्टिया नैचर अंटाक्टिका के ना इनके कोच एर पर कॉंफिडेंस भी नहीं लेकिन सारे बोले कि मैं घर तू कदेवी चड़ो यार मैं ही सही हूं खुद को मैं सक्थियों को कमा कराता तो पता लग गया सुन बहु राजनीति की परिभासा लिखिए भू का मतलब भू वसंदरा भूमी जननी अमबा प्रिथभी है थेक सब को क्या बोलते हैं मा भी बोलते हैं वैसे तो भू को ठेक है समझा रहा है ठेक तो भू राजनीती की परिभासा लखिए भू राजनीती का संबंद किसे क्या कब कहा और कैसे प्राप्त से है संसादनों से जुड़ी भू राजनीती को पश्चमी दुनिया के अधिकतर व्यपारिक संबंद युद्ध और सक्ति के संदर में सोचा सीतुद के दोरान विक्सित देशों नहीं की सचत आपूर्ति के लिए संसादनों वाले चेत्रों समुंद्री परिवहन और गूं के इर्द गिर्द सेनाओं की तैनाती ऑर संसादनों के भंढधारन जैसे मार्ग अपना समस्त तुम्हें आया नहीं होगा लेकिन मैं बता दे रहा हूं राजनीति का मतलब क्या है जमीन पैना अपना ना राजनीति क्यों करते हैं राज करने के लिए तो जो भूमी पैना किसी भी तरीके से कपजा चाहिए अपने देश में इंटरनेशनल अधिक तरह में पापरवालाई देश दूसरे पर कपजा क्यों करना चाहता है उनके संसाधन चीए जमीन कोइलागे निकाल लेंगे अनकी नदियां यूज करेंगे समझा रहा है ठेक उनके जमीन पर कूड़ा निकालके ऐसे काम कर लेंगे ठीक तो यही बूराजनीति होती है और यह बूर by politics को समझजा रहा है पुरी दुनिया का जो politics होता है ऐसी चलता है तेके इसलिए तो वो क्या ना में भूराजनिती है ना चश्मीर थोड़ी है नियुद्ल कि एक बार बैटती पेड़ती है जमीनें YouTube बड़ती है बैटरी रिचार्ज नहीं अन्ने उड़ते रहूंगी ऐसे कोई देखा है हमेशा उड़ता रहे आते तो सारे तो अकात मत बूलो समझाया गलत क्या सही है तुम्हें मैं बताऊं ठीक यह दो लाइन कथा पांच लाइन में भी दे रखा देख वही सवाल है भूराजनिती की प पर टिपनि कीजिए ठीक है यह तुम्हें पहले कभी आंसर लिखा नहीं है मिर पता है कि मैंने दिया नहीं है ठीक है इसलिए तुम्हें पर सब्सक्राइब करना वहां के संसार्टों पर अपनी पावर दूसें देशों में बढ़ाना हम भी तो भूराजनिती करते हैं नही पापा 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 चला रेना अमेरिका कौन कौन सिरिलंका बोले डॉन डॉनुट सांध राशन को आई को मैं बारत बार टॉनॉन बारत तो profes Canadian कि यह चाहता है कि इसको चिला होंदे डॉन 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 ठीक तो यह कै संसाधनों की भू राजनी थी भू का मतलब समझा क्या क्या दर्ती मा समझाया गिसी ने अपनी जमीन वेज दी उसने अपनी इस माँ पेले बोला जाता था दाइलोग आप जामीन ले आते थे वंदे आप यह बोतल वाले चितर देखा है तो चितर सारे तो मैं करवाने सकता लेकिन जो भी रेंडम दिख रहे हो पूछाँ यह बोतल लाल चितर तुम भी देख लो निकाली निकाली निसी आटी में जल्दी से जो फुरती में ना वो निकालेगा ले एक गंटा सोचे की नहीं तो काभीलियत में सक नहीं कर रहा है मेरा को स्पीड में तurl नखा इसके उपपर यह इसीटाब क्या होता है जल होता है हाँ हाँ है इड जिए नोटा है तो तुम भी पानि बना動 crew लेकिन के निचिंटिक रहे कि देखिते हैं तो यह यह चित्र दे रखा इसमें पूछ रखा है पुर्थी पर पानी का विस्तार ज्यादा भूमी का विस्तार कम है बिल्गुल सही बात है पुर्थी अगर इतनी बढ़ी है ना उसमें पानी इतना सारा है और जमीन इतनी सी है बस समझा रहा है जमीन बहुत कम है पुर्थ ठीक यह काट्वूं किस तरह पानी की कमी को चितित करता है यह 42 कि बोतल के अंदर की सतय कुछ से monitor करता है बोतल में पानी की मातरा कम दिखाए गयी है बिलकुल इतनी बड़ी पानी लेकिन बहत बगए बोफल से दिखा रहा है सारा पानी लेकिन पानी की crushing कह रहा है कि बोतल आंदर थोड़ा सा पानी ध्यान से दिखो पर तो पानी है और लगवग बोल लो मिरेको नहीं पता ठीक है और 20 परसेंट को सो परसेंट मालो पानी जमीन को अटा दो नहीं पानी-पानी को मालो असी परसेंट जो पानी है ना उसको पूरा पानी-पानी के बात करें तो उस असी पानी में से ना केवले सोच लो एक या दो पानी क्या है पीने योगे और उस एक या दो पानी में से भी है ना बहुत सारा पानी जमा हुआ है और जो बचा पानी वह है न दियो और उसमें तलाबों में बाकि सारा जमा हुआ है समझा रह निए लोग अभी दे मार पीटी ओली दो दो ड्रम पानी ऐसे गेरो है जैसे अभी क्या बलते हैं इंद्रदेवता तुम्हीं करते हैं कोई बात नहीं कर सकते हम किसको रोग थोड़ी सकते हैं हम केवल किलसा सकते हैं के विरोध में चलाए गया आंदोलनों का अगर्णन कीजिए को यह पता है वैस्वी करन क्या होता है अच्छा सीमा का सुनील से बात करने ना निजब दूसरे देश की पिंकी से बात करने ना आए वैस्वी करन क्या है यह अलग-अलग देश है ठीक है एक तरीके से देखो को यह चित्र सीडे भी बन सकता है लेकिन जाल तो वही होता ना जो समझना है से मचली का जाल देखा उसकी नोट्स खोल लोग जल्दी से अंट संट बना होता है म मचली मानने वाला जाल नहीं होता है तो यह जाल होता यह कहते है यह आपस जूड जाते और किसी एक चीज के लिए नहीं जौड़ते हैं और जूड़ते हैं अब करन का जब कुछटन तो कुछन पूछता है वैसिव करन पर टिपनी कीजिए एक सुन्दर सा सभ्य सा छोटा सांसल लेकिन में लगता नहीं हो तुम्हें इतने से में छोड़ देंगे तो यह पुछेंगे वैसिव करन के नकारात्मक प्रभाव बताईए अगर तुमसे थोड़ा कठिन पूछना च और तुमसे कि दिक्कत क्या है संस्कृत्य परभाव में की कुछ छोटी मोटी संसक्रीयाई को न शोटी चॉटी संख्या तेना हैवी होता है न कि उनकी संस्कृतियां हुआ लई सकता बाई वहां से बनागे नहीं बन सकता हो तो मुझे दिख रहा है कि हम एक मच्छर मिलने हाला है गिलेशियर में उससे हम डियने निकालेंगे और डाइनसौर बना लेंगे फिर लोग जाएंगे उसमें खो जाएंगे भी डाइनसौर बाहर कूदेंगे कलपना बहुत अच्छी है कास मच्छर मिल वेश्वीकरन के नाकारात्मक परभाव में संस्कृतिक परभाव कोई से भी कोई साभी सवाल आएगा उसके अंदर तो यहीं किस संस्कृतिक आर्थिक और राfastष संस्कृति वह इस अलग से होता राजनीति वाले सकते हैं तो संस्कृति में संस्कृति संस्कृति का हास्र होता है कुछ क्या होता है संस्कृतियां बिल्कुली कर दिया जाता है ठीक है परिवर्तन की चीज को अच्छा भी बनाता है ठीक है परिवर्तनी तो हुआ कि अंग्रे जाए तो सती पर्था बहन हुए प्रणा ने फोकर होते चल जल जा तो कैसा लगता है जबर्धस्ति लड़कियों को जला रहें अच्छा लगता तुम इंदे शीज है वह मना कर रहे हैं नहीं जलूंगी में में पती से प्यार नहीं है जबर्धस्ति जलतु तरह को प्यार है वह 55 साल का इंजन और वह 16 साल की प्यार हो सकता है उन्हीं पट गया उसके अठारे के होते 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 पुराना इंजन है कब जंग लग जाए क्या पता या ठीक क्या हां और राजिंतिक परभाव कि नुक्सान वाले जो नुक्सान करते हैं एक ही जो लाइन है वो याद रखो ना यह सवाल को तो चार-पच बन सकता है कि वैस्वी करन के कारण क्या राज्ये की छमता में कमी आती है हां आती है ठीक है और कैसे आती है चलो महीं बता देता हूं वैस्वी करन के कारण हमें दूसरे देशों से जुड़ाओ करना पड़ता है मालों किसी दूसरे देश की कंपनी हमारे हां काम कर रहे है ह मैं दूसरे देश से कोई चीज करने इंपोर्ट करनी है यह हमें करने की टेकनिलोजी लेनी है तो भय जब दूसरों से के सामने हाथ जोडते हो ना तो बोलता है भीक मांगने पर डायलोग भी मार देता है कि कमा दमा नहीं सकते अचंगा साथ तो है मोटा वैसा हो रहा है कमा पर चाड़ करवाता है जब एपल आएगा इंडिया में काम करने तो एपल हमारी तो बात मानेगा लेकिन अपनी सर्तों पर आएगा कोई भी दुनिया में ऐसी कंपनी नहीं है जो तुम्हारा फायदा चाहिए वह पहले अपना फायदा चाहेगी अगर फैरां हैंसम भीक रही तो पैर उसे कीचण को वैसा हो जाए तब उनको कोई दिक्कर नहीं है उनको तो पैसे मिलना चीज जोला बरबर के यह भी आजाए वह भी आजाए यह समझा रहा है ठीक तो मान लोग गूगल हमारे इन्वेस्ट करता है ठीक या हमारे यां कोई ऐसी कंपनी आई जो कोई ए सरकार ने धिया उसमें पता लगा इसमों बहुत ज्यादाव सुगर इतनी माटर हमिसुगर है और इतनी मातर है chemical है सोत आब तो बहुत चंगा देता है वाल लोगों को यह दित तो सरकार को पता लगे सरकार क्या बोले दें को कहा निशाइए उनको दबा दो तो प्यूंद सरकार क्या करेंगी उनसे बोलेगी इस अब दो रास्ते यह तो तो सरकार डारेक्ट बोली आप पुन सिंगा में मेरे लाकर में ये को ना चलना ठीक है भीडू भाग जाए तो कमपनी क्या बोलेगी जी हम जा रहे हैं हम सारा इंवेस्मेंट रटा रहे अपना फिर सरकार का मुह आज जबड़ा खुल जाए तो गलत बात होगे ठीक हाहा फि यह बोलो ना तुम गरीब हो कोई दिक्कत नहीं हम सूखी रोटी और घास खालेंगे लेकिन ऐसे कंपणियों को चलने ने देंगे नहीं तो क्या होगा सरकार क्या बोलेगी कोई बात नियूज रिपोर्टर को कोई निप्टवा देती हूं तुम काम करते रहो क्योंकि बहुत बड़ी कंपनी होगी अब गूगल को देखो इतनी बड़ी कंपनी है पूरा हिंदुस्तान गूगल यूज करता है बच्चे कुरों में घुसे रहते हैं सब ओनलाइन रहते हैं अगर गूगल चला जाए इं अब जैसे की अमेरिका का गूगल है है ना यह अमेरिका की कंपनी है मालो मालो हां जै उसका नाम सुना है वह जो 1983 में वहां पर वह था भूपाल में गैस तरास दी उसमें का क्या नाम था उसका कंपनी का अक्ति क्या नाम था पमनिय कार्वाइड बनाती तिन यूनियन कारवायर यूनियन कारवाइड नामसक्रैवाइड नाम्सुटेश ओविख र Memorial में लिख सकते हो तुमिये के परयावरान के आज के मुद्दे ठीक है जो रसायन डालते हैं जमीन खराब नहीं होती क्या और जो लोग खाएंगे तो उनको का पोशन मिलेगा नहीं मिलेगा ना बाहर से टिशिवाद था ग्राइच थैंडर से जीव का मलब हमारे को मार काण के भालब की जैसे की फलसबजी काटके तो उससे खाद बनती है घास वासट जाती है तो इससे यह जाती जाती है और रसायन होती है फटिलाइजर होते हो वह एक बड़ दरवाजा देखो किर्ती खुला त तो क्या होगा कि जैसे यृनियट कारबाइट भारत बेजी गई ठीक है हमारे आगे कंपनी नहीं थी का ये माल तो क्या था यूनियू नाती है खला जाती आंदर तो यह समझन लोगा काम करती थी सब यह स्टेटीर वर्ल का टाकीnew चला तो नहीं बंदूग चला रहे खाना एनी ले गोली का तो उस समय वहां पर कंपनी चलती थी लेकिन वह कंपनी जब बंदो गई ना जब या सांती आ गई सब अपने काम धंदे पर जोई चिललाई नहीं रहा है सबको नौकरी मिल गई तो जैस्ती राम को चिललाई नहीं पा रहा है तो महां को कंपनी ना भारत में आ गई क्यों महाँ पर सब लोगों को पता को इनीकन II कंपनी तो समान बनाते हैं चौण वहाँ ने सुना हमने सुना क्या कैस्भ जीयंगीं लेगा मारी मिलेगा थिक тоб महां के लोगों हो भूळली और यूदर्हिंगीं और काणलीं Muslims ko निगे य फोई गोerson ना लाभी अर ठोडी नाती तो मौजी होता अबम टोड़ी सतने नहीं पर पेड़ो गेंगे जैने कादी होगी ते रसायन खाद बनाने लग गई चैमिकल समझाया और वह काम कर दी हमारे भारत में जबकि हमारे सरकारों को पता नहीं होगा क्या क्या और उसके खंप्लेन खंपलेन कि इस कंपनी में जो ईसे काम हो तो और पार दूस जाएगा क्योंकि उस ग्यास में क्या जहर होता है समझा रहा है इतनी खतरनाक जहर ग्यास थी और देखो राज्जे की सक्ति उन्यसों तिरासी में होता है भौपाल गया सतरास्थी भौपाल में होती हो कंपनी यूणियन कारवाइट ठीक है वह आई यह साकें वर्ल्ड वर के बाद इंडिया में यह उन्यसों तरा सी तक काम कर रही है कई कंप्लेन उस पे कई सारी वह धाराय वह लगी हुए केस चलने सब्सक्राइब कर है कि लिखा तो सबकूछ अच्छा होता है लेकिन को सब्सक्राइब दुनिया में और मानें बहुत से केवल क्या चाहिए यहां से लाब मुनाफा वो पैसा कमा के धड़ा-धड़ बेच रही है और यहां तक यह भी आरोप लगे तो आरे क्या सिद्ध भी हो गयते बाद में कि कंपणी अपनी चीजों की रिपेरिंग भी नहीं कर वा रही थी क्योंकि तो काम करते नहीं थे एक घ्राइज था पूरी कंपणी में एक अंग्रेस था जो उनका वो नियुक्ता रहता था और मालिक भी बहर बैठा था मालिक भी नहीं था यह पले एक आदमी को बेज़ रखा था यह ने वह काम बैठा रहता था वहां कंपनी वह वह रोज तो वह क्या हुआ फिर 1983 में उसी टंकी में से गैस लीक हो गई और कई सारे लोग मर गए वहां पर कम सिकम कुछ नहीं तो 14000 के लगबग लोग मरें थे एक रात के अंदर एक रात के अंदर भूपाल जंका नहीं तो गदे Garden आब भु कॉन फारेघुर बांधा जा रहे तो कंपनी बन दोगी बास काम खतम जो लोग मरें आज भी बच्चे वहां पर पाइच पैदा होते हैं एक भुपाल में जाओगे ना तो वहां पर कोटेज बना रखें तो मलब जैसे सोसाइटी नहीं होती सोसाइटी वहां पर लिख रहा का सोसाइटी पर भुपाल गैस यहां रहते जाके देखोंगे तो तुम्हें पता लेगा लोगों के सत्थ हुआ क्या था लेकिन इन चीजों पर कोई बात नहीं करता और अभी तरतो एक एक अधी कंपनी अब देखो 55 कंपनी यह जितनी भी कंपनी तुम्हें लंबा कर लिए ना गोरा कर रिये हैं कोई भा लंदन में लवली को यूज की बनी होगी या फैरन हैंसम वह चीजें वह अपनी यूज के लिए बनाते तो मानता है मैं अपने पीनिकले चाहे बनाऊंगा तो कभी भी मैं उसको जहर जैसा नहीं बनाऊंगा जब मेरे को अपनियां पिलानी नहीं है चाहे कभी तुम्हें लगी भी तहीं कर रहे हैं लंदने लबिश्यार कि नहीं होगी निलिए नहीं देन पुट्टि विश्थी होगी में यहां भी देन यह फिसको यहां पर सारी कंपरिया से चलेकर राज्य उनका कुछ उखाण पार रहे है जब जब ज्यादा कंप्लेंडिन होती एक को टोट म दिखाएंगे तो राज्य कुछ उखाड पाया नहीं देखो 14000 के लगबाग लोग मरे तुम उसकी फुटेज देखोंगे ना यूटूब पे जाके फुटेज देखना गंटी मत बजाओ जब फुटेज देखोंगे ना यूटूब पे वीडियो पागे रहा है तो देखोंगे यहलिकॉप्टर उड़ रहा है उस पर सूटिंग करी गई है जैसे युद्वनियों कबरे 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 कबर बना रखें काफी सारी बुल्डोजर से ला से डाली जारी थी 14000 का मलब समझ सब्सक्राइब कुछ भी नहीं वह तो चलेगा मौज मार रहा है जो भी कमाया था उन्होंने तीस साल में मौज मार रहे और हम आज भी आजी कंपनियों से चीज़े खरीद रहे हैं अभी जितनी कंपनियों सारी ऐसी है कोई भी हमारा बला नहीं चाहते है अभी भी 100 क्योंते है कि तुम्हें 10 दवाइं देते हैं दिकाने की दोक्तरर कोकुछ पता नहीं ब्युक्तर नहीं वह नहीं क्यूंकि 도 syllabus अच्छा हो सब क्या जाते हैं डॉक्टर ऐसी दवाई देते हैं यहीं तो बोलते हम जाके हमें वह वाली दवाई चाहिए जिससे एक मिनट में दर्थ खता मुझा लेक बेशक्त से अगले महीने वापीश चलू हो जाए अधिक्तर जिनको भी पत्री का दर्थ होता है उनको यही प्रब्ल कमी आ रही है समझा रहा है ठीक ज्यादा बता दिया इतना नहीं लिखना होता लेगे इतना मतलिकना नी सर्जी तुमेह न बुला लिए फेटा आप की जरूती तर निया दिल्ली भी सुद्धाले में आपको लैक्चिरार बनाए जाता है चलिए आप यहां को बैठे है आप सबस्राइब जिसको नहीं पता अरे सरगी कंनी उठा तो नहीं पता है भाग्ये बदू से चृति भाग्या इस बदू बहुत कुम ऐ की जो आने वाली जो नियती है ना वो दूलन के रूप में बोल उसको चुछ पहले तो हर चीज को दूलनी बोलते थे बाइक को मेरी दूलन आ गई बने बोलते नहीं और क्या अधिक्त क्या गई लिए विक्की को बोल लिए ना समझ गया में क्या बूल लिए नहीं यहीं बोला तो नहीं तो यूजी करते हैं अभी तुम खुछ सोच लो अधिकतर चीजों का नाम ऐसे यूज करते लेडी वाला नाम रखते हूं चीजों का क्योंकि हम उसको सॉफ्ट और प्यारा दिखाना चाहते हैं अनि हकीकत है मेटाफर भी तो इसलिए उता अलंकार में कभी मर्द पर अलंकार देखा है मर्द का चांड जैसा मुकड़ा कभी सुना तुमने नहीं सुना ना मर्द यूज करते मेटाफर समझा रहा है नहीं हकीकत में बनी है ऐसी जो मर्दों के लिए बनी है वह भी बनी है जैसे पहले बोला जाता था मर्दानगी खूब लड़ी मर्दानी वह तो जासी वाली रानी के लिए भी मर्दानगी उसका रखिए उसका मलब यह नहीं है कि हम जासी वाली रानी को मर्द कह रहे हैं हम उस एक पावर की तरह दिख करते थे अब तो और ते भी केस लगा रही है तो भाग्य से चित प्रतिश्री भेट का मलब है जो भाग्य है ना उससे हम मिल गए है समझा रहा है हमने सोचा था कि पापा हमें बाइक दिलाएंगे और बाइक आने वाली है पापा ने बता है मंगल पुरी पहुंचा हूं बस दरवाजे पर महला लेगी तू तूने श्टेटल लगा जी अब बस मेरे ड्रीम आने वाला यह कम स्टू माइड रिम लिखते निया यह आने वाला है तू मिनट्स लेटर जान टू डेस लेफ्ट जान लिखते हैं लोग टू डेस लेफ्ट बुग्गु आहां ऐसे लिखते चिलार आजए करते लेखती हो ऊए रेजो को जाना रूल गलिखते हिले टून चिल्र अ का उलर यूड और रवाट्वर तीन वालट भड़ तिटाइम लड़ा Zusammen Nichol Пр पादे देंग वार्टी क्या बोला थू तो इसी का दूसरा नाम है त्वीट भीड नाश्ट निए इंग्लिश में तो डैस्ट नी समस्ता है दैस्ट नी पलट गई ऐसी पलट गई थे अना तो उमीद होई निया थे कभी ठेक हां लेड़कों का तैसी रहता उमीद कमी नीए उनको चाहिए बकरी मिल जाएता है उनको सब अच्छा लगता है ठीक तो ट्रीट वीद डैस्ट नी इसका मतलब क्या है एक बार भाग्ये से चीत प्रसुष्ट बेट को हिंदी में बोल दिया था हिंदुस्तारियों के लिए और यांग्रेजों को बोला था ठीक है ठीक है जो आज अपने डैस्टनी को अपने भागे को मिल गया आज वो असली हो गया था आज हो सच हो गया ठीक है क्या सपना देखा तामने सब्सक्राइए है वह आज पूरा हो गया है विख थे गाली ने अप सब्सक्राइब वह सब्सक्राइब गॉर्ड है भारत के विवाजन के पिछह कौन सा शिद्धान था यह तो बताई सकते हूं 1947 में भारत का विभाजन हुआ विभाजन का तो उसके पीछे कारण क्या था निए था सिद्धान का और अधुम सब्सक्राइब का स्विभाजन का नाम है और इस वह हुपर कौन उठा रहा था अम्दी अम्हदी जिन्ना मुहम्माद अली ओ प्यच्टी जोने नीम जिन्ना कंपड़ा लिखा बंदागा जिन्ना अम्बेटकर जमनल नहरू समय जारा है सुबाश चंद्र बोस इतने वंदेना बहुत पड़े लिखे बंदे थे इनको ऐसे मदले मलत हलके मसोचना वहर वो स परदार पटेव सब पड़े लिखे बंदे और सब के सारे वकील की कानून से लटना होता है तो आपको कानून की जानकारें जीए बंदू की जानकारें जीए तो लाटी लेकर को देओं कि दो मैं सामने अला पुला दूर से निमार्वा पास आजा तू जित तेर को भी भारत को सौतंत्रता के समय किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा ठीक है चुनौतियों का सामना करना पड़ा नहीं समझे नहीं तो कई बार बोला आज मैं सब्सक्राइब नहीं नुकसान करवा देंगे कल एक फोन बनमाने गया था चला था मैंने बगवान से बहुत बगवान आए बगवान बेव कुफी करते हैं कि चलता के बंदो बंदो के फोन कल भी मैं वाद सीचा सीखा कि भवान ने थोड़े दिया तो सबसे बड़ी चुनोती थी यह पांच नमबर में भी आ सकता है बड़ा भी आ सकता और हाँ पहले तो लगूत्री का मनलब क्या होता है निमलिखित परसंद का उत्तर लगू रूप में दीजिए मतलब अच्छोटे सोटा सटा लिग देंगे यह लगू कमद लगू कम अथे बोल ने चोटा आचा टीकिया अभी मत बोला तो दिर का मतलब अब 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 देखा अब लगू दिया एंट चोटा लगू द यह तो छोटा लगू रिपरसंद का मनलब क्या है चोटा और दिर की उतरी का मतलब आए बाद अपने इस की दासता ओर लगू लिगना मैडम बिलेड कि लिप बीचलेगी इस पानी चटरा एक तो लगू से नहीं लिगनी लगू लिखने है ठीक है लगू का मतल्ला लगू तरी का मलब चोटे में उत्तर देना है ठीक है और दिर्गूतरी का मलब है प्रिसंद का उत्तर लगू तरी सो से देड़ सो सब्दों में दीजिए तो मतलब एक पेज लिख दो ठीक है और यह भी समझे लो यार इतने तो तुम मूरक नहीं होगे उस पेज में लाइन होती है कम से कम बार से पंदरा होती है उपपर से सुरूआ तो मत करना पहले पेज म सब में बार से पंदरा लाइन होती है एवरेल एवरेज लगा ले तुम एक लाइन में ना आठ से दस अक्षर लिखते हो कोई एक लाइन में पांची लिखता उसकी राइटिंगे ती बड़ी आ बना रहा पूरा एक्दम यहां से दुभई तक का ठीक समझ जा रहा है तो मैं दस लाइन ऐसे लिखूंगा हर लाइन में आठ आठ सब्द आते तो मैंने एक पेज में किन्ने लिख लिए एवरेज असी असी नब्य आ गए एवरेज बता रहा हूं में पक्का सब का ऐसा नहीं कि यहां 289 लिखेगी 287 लिखेगी 288 से कम लिखी तो फेल हो जाएगा तुम्हा एवरेज इतना अंधा तुकि जब बोला जाएगा कि साड़े तीन सो से चार सो सब्द में उत्तर दीजिए तो तुम गिंदने बैटो के एक दो तीन चा साड़े तीन सो एक गिंते गिंते तो पांच में पेपर पूरा हो जाएगा ओ गंती भूल गे टूएट ना टरहला के अनुमाल लगाना है ठीक तो एवरेज दस दूसरे पेज पर दस ठीक है जो एक में दस लिखता है वह 2D में किन्यंद लेगा 200 दो पेज में 200 लिख लेगा ना और आंसर किन्या देना में साड़े 300 और एक का देना था समझा है तो आपको लगाना है कि हमें कितने लिखे लुए तो पता हुगा तुम फॉर क्लिक लीसे करते नहीं तो पता है। लेकिन तब अभी जाके ना अभी सोच लेना कि कि अ लिख सकते दूंझाति हैं पहला पेहला लिखा दूसर और लास्ट वाले चार कोशन लिखे आधे आधे पेच के टाइम नहीं बचा इसलिए टाइम नहीं बसता क्योंकि हम अंदाज ही नहीं मार पाते मैंने लेकिन अंदाजा लगाए था इसलिए मेरे सारे पेपर पहले हुए थे भी कैसे खूड़ के ठीक है समझा रहा है मेरे पेपर 15 मिन बीस मिनट पहले हो जाता है अराम से पच्छी मिनट पहले भी हुए क्योंकि मैं पूरा पूरा प्लाइन लेके चलता था कि मैं एक कुस्छन को इतना टाइम दूगा इतना टाइम दूगा इसको इन वालों को समझ जा रहा है इससे बहुत टाइम की बच्छा तो ती अगर पहले अंदाज लगा चलते हो क्योंगे अधिकतर जो अच्छे बच्छे उते हैं उनके साथ यह होता है क्योंने आता तो सब कुछ है लेकिनो टाइम मेनेजमेंट निकर पाते आगे वाले आंसरों में भर देंग समझा रहा है टाइम की बचत क्योंकि समय कभी वापिस नहीं आता किसी का नहीं रता क्या वापिस नहीं आता मोटिवेशन वीडियो देख प्यार वाली नहीं है ठीक कि स्यामा परसाद मुखर जी कौन सी पार्टी से थे कौन सी पार्टी कॉंग्रेस की नर्थों में एक विचार आधात्मक घडवन्दन थी कॉंग्रेस में मौजूदा विभिन विचार आधात्मक उपस्तितियों का उलेक कीजिए कुछ का मौश्वाहत्ति है कि किसके बारेमें कॉंचा लाना तो बस कोंग्रेस के बारे में लिख्दो समझा या उलिए संदराथिंग में तो थिन ले लोग नहीं राटिंग होगी तो समत oops पांसर होगा तब ही कुछ कुछ उसके दों मिले जो छोड़ को तो कॉंग्रेश की नर्थों में विचार धात्म घटम था कि कॉंग्रेश थी न जो जो किन अर्थों में क्या मतलब था रठीए उसको बोलते है लोग विचारों का घट बंति आप समझा आगया है वह विचारों का ती उसमें मेरे अकेले के बिचार नहीं थे इसाथ जातीके वह फ्लाना जाती तरह के लंमेरे जवहले के भागने वालों के खाठुशेहं वालों के सब के कॉंगरिस में समझा रहा है क्या समझा आप बता यह नि लिए टो मैं बता रहा हूं ही एक्जामपल के लिए बुल लाँ कि जो आपके मर्जी साधी करेंगे वह भी कॉंगरिस में जो मम्मी की मर्जी से करेंगे वह भी जो अपनी मर्जी से भी नी करेंगे वह भी है जिनको लिया जाएगा वह भी है जो रंगदारी पैसा मागें करके वह भी है तो शुरुआत में इसी युशार दाराहो प्र कॉनदान थी एक विचार दhésitez परके चलतीं तो कॉंग्रेस का विरोत दूसरी पार्टीन नहीं छोता ठ लोग करतेथे यह बहुत अच्री चीज होती है किसी लोग तंत्र आस भी तंत्र हो होगी ना तभी तुम्हें लोग तंत्र में माने जाओगे तो फिर बड़े वाले से सब्सक्राइब नहीं कर पाले तो फायदा ही क्या जैसे किसी पार्टी में केवल एक या दो ही चेहरे हैं या कोई इन में चेहरा ही है उसी वही सब कुछ करता है तो इसका मलब है ना दूसर पार्टी में किसी पार्टी में केवल एक ही आदमी दिखाय जा रहा है या एक ही तरह के विचार दिखाय जा रहे है तो क्या मतलब है कि वह एक ही विचारधार वाली पार्टी है यह किसी चीज में क्या है सिम्टी हुई है लेकिन कोई पार्टी अगर कई विचार रखती है कई सारी अलग-अलग कारे करती है और कई उसमें लोग कई कारे करते है अलग-अलग टरेक है तो इससे पते लगये राघ से न इसकी एक विचारधारा नहीं है ड्रायवर वांपं द?' ति कोंग्रेस के लिए का जाता था क्यों कोंग्रेस क्या है रध सबस्जा. पिचारधाराओं का एक गड़ बंदन इसके अंदर क्लांतिकारी भी ए नव युवा भी ए ठीक है गरम पंती भी ए ठीक है आदीवासी भी ए सहरी भी है ठीक है समझा रहा है फ्रेटर रहा है समझा रहा है तो यह आंसर पड़की नहीं बता हुआ मैंने समझा दिया लिखने तुम्हारी जिम्मेदारी है कि भारत में समाजवादी दल का गठन कभुए इसके संस्तापक कौन थे सवारा सकता है एक बार है ना पार्टियों का भी पढ़के चले जाना जिसको मन हो पढ़ने का क्योंकि निन्या सौ में से सौ लाने वाले को सब पता होना चाहिए और यह है बताओ ना सब्सक्राइब है क्या बात है लिश्ट में आ रिये सावित कर दिया कि भी जिन्दा हुए वह संस्तापना किने करी थी समाजवादी दल की अचाहरे नरेंद्र देव कौन तो देव और अचारे जहां देखोंगे वहां समाजवादी लगा देना समझा है क्या समाजवाद की बात कुन करेगा तो तो समाजवाद की बात कौन कर रहा है अचारे नरेंद्र देव समझा गया है कि कॉंग्रेस और जंसंग की विचारधारा में मुख्यांतर इस पस्ट कीजिए कॉंग्रेस एक समाजीक और विचार आत्मक गडबंधन है इसमें सांतिवादी रैडिकलिस्ट गरम पंती नरम पंती अब तुमसे कोई यह नी पूछने वाला रैडिकलिस्ट कौन होता है क्योंकि तुम पॉलिटिकल साइन्स त्योरी के स्टूडेंट नहीं हो यह उसमें पढ़ाई आती है जब तुम यह करोगे तो रैडिकलिस्ट गरम पंती नरम पंती इन सब तरीके के लोग विदमान थी ठीक है समाजवादी पुंजी जिसलिएन सब्सकृटिकलिस्ट ईर्ट comprehensive एक राष्ट agree to will require अगेरकस इन्होंने किस विचार धरा को चुनंडर मतलब एक देश इंडिया या भारत ठीक है एक ऑ्न संस्कृति मतलब अपनी सनातन संस्कृति और एग धो सभवार सब्सक्राइब और कुछ नहीं मतलब को včas seco धरम का मतलब क्या है हिंदु मुसलिम इसाइए कोई धरम नहीं धर्म होती है ऐसारी चीज़े क्या थरं का मतलब होता है कानून थे पहले तुमने चाहिए महाबारत देख आए रमायड देख पहले कहानी आवाल कोई भी राजा समीधान के दना साशनि चलाता तब समीधान नहीं बोलती था तुम्हाघ का विए संस्क्रीटि मैं थाव गंदा मत करो धर मेर रक्षा नुश that हिंडू आनी सेने कभिए स्लोगन है ठीक है हमारी संस्रीटि मौरा जाता Awak 닮य तो तुम है रक्षा होगी तुम्हें अपनी रक्षा करनी है तो धर्म की रख्षा करो धर्म का मतलब तभी नीटा हिंदू-मस्लिम सी किसाई धर्म का मतलब होता था सिद्धान्त कानून नियम किसी जवाने में माभारत में नियम दिखा है न कि जो एक फलानी जाती का बंदा है वह धनुर्धर धनुर्धर नहीं बन सकता जैसे कर्ण सब्सक्राइब करन के साथ गलत हुआ फलाना हुआ डिखाना हुआ तो उस समय का सिनेरियो अलग था हर आदमी के लिए अलग काम थे और उस काम को छोड़ते हैं दूसरा करना भी नहीं चाहता था करन के मंभी पौपा को देखो तू अपनल्य जिंदिगी में खुषन निया हुआ उनको तलाव नियुक्राइब नियू राजा के काम दोनों अलग है जनता थोड़ी युद्द में कूध कूद्री राजए के एक ग Altina एके 16ए जंता तो अगर लूटी जारी यरी तो मारी ज समझ लिया कि धरम का मदलब हिंदू-Muslim और यह वेद भाव तो हाँ हिंदू-Muslim और भेधवा उसी को ले के लोग बैठे में ठीक है लेकिन धरम का मदलब होता 28 में विल्यम बैंटिक सथी पर्थाबंद करता है उसके बाद नहींने रिफॉर्म लाता है रिफॉर्म मतलब नहींने चीदे करता है इतियास मैं भी तुम पढ़ाऊगे मैं आगे भी पढ़ाऊंगो ठीक तो बहुत ज्यादा अजीब लगेगा तुम्हें कि उस समयना विल् नहीं ले सकते कि 1857 का विद्रों और उससे पहले पिछेतर विद्रों ऐसी रखे थे धरम के नाम पे धरम पे उगली मत उठाना हमारी बहुत को पल्ला खुलने के लिए मत कहना नियम युद्ध कर लेंगे समझ आया हाँ बत्तिमीज कहीं कि सकल देखना चाहरे है अपनी वा तुम सोचों कितना आज के टाइम में कोई बोले की लड़कियों की एजना वह 18 से 19 साल करने साधी की तो तुम्हें से अजीब नहीं कोई बात नहीं लेकिन उस समय जिस समय कल्चर इतना है वी तो सती पर था जाई तुम्हें लग रहा है कि इतना हलुआ था कि आज नहीं बदल तुरंत है नहीं उस समय 12 से 14 साल उमर करने के लिए उन्होंने कितनी फोर्स लगाए कितनी अमेंडमेंट करें पता नहीं क्या कर रहा है अंग्रेज करी देंगे जबरदस्ति लेकिन उसमें उनको टैंशन थी कि कल पता लगें हमारी कुछ दिम्मार आ आके तो तब भी बात का मान रहे थे लोग ग्रेज प्रॉपर सासन कहां पॉर पारे थे वह सेना के बल पे तुम जबरदस्ति कर सकते हों लोग और की हित की बात नहीं कर सकते ना लोग अपने मन से कुछ नहीं करेंगा भाग के तो सोच के देखो उस समय कितना मुश्किलताओं के लिए तो हर टाइम के नियम ना उस टाइम के जब रूतों को देखके बनता लोग बना देता और वह यह नहीं बोला सारी चीज अच्छी होती है वह बदलती बदले ना नियम आज के टाइम पे लोग डिमांड करें कि तो यह गला तो सही की बात नहीं है ऐसा थोड़ी है कि लड़की होगी गला काटने और उसको रोकने करियों यह तो सही होगा है लेकिन यह साधी कि आई यह सब का परसनल चॉइस होता है इस पर भी नियम बना दो गे तो लोगों का परसनल क्या रह जाएगा तुम्हारी परसनल मुद्धा होना चीए ना होना चीए ना होना चीए कि कानून सरकार बनाएगी साधी अब करो इस तारिकों करना बच्चे इस दिन पर पैदा करना इस से ज्यादा मत करना और इतनी सासे लोगे इतना गूट पानी पर होगे तुम्हारा परसनल के साधी तुम्हारा प नहीं से लेकिन लड़की कि साधी अठार साल से पहले ना हो यह परस्नल मैटर ना हो सभाए कि कि किसी माबब जबरदस्थी पकड़के 12 तो यह तो समझनी है हमें न किसी बीचीज को नियमों के तहट तोब देते हैं और फिर आधी जनता उसको पंदनी करती क्यों कुछ लड़किया चाहिए मेरे साधी हो जाए और कुछ चाहिए नहीं मेरे को कुछ करने आगे यह नहीं करनी लेकिन कुछ करने वालों की सुनके का करें यह सबका एक जैसा नियम बना देंगे और उस पर सजा देने लग जाएगे तो यह गलत होगा ठीक है क्यों जो चाहरी है मेरे को कुछ बनना और जो चाहरी है कोई कोई गलत नहीं है समझा रहे है सब की परसन लाइफ होटी है जब वो किसी दूसरी को एक्ट कर रहा है मेरी मर्जी है मैं किसी मैं आज साधी करना चाहरा हूं मैं देश का कुछ बिगाड़ा नहीं बिगाड़ा तुम भी बच्चे पैदा करो मैं भी करो मैं जल्दी करना हूं नॉर्मल सी बात है भी तो लोग कर रहे है ना दिक्कत तब होगी जब यह नियम बना दिया जाएग ठीक है और मैं जबरदस्ती में साधी कर रहेंगे तब दिक्कत है ना समझ आ रहा है क्या मुलना चाहरा हूं अगर किसी लड़की की साधी 12 साल में जबरदस्ती कर वा रहे हैं तो उसको रोकने के लिए नियम बनेगा तो अच्छा है लेकिन अब तुम नियम कंपलसरी बना कर देंगी वैसे घरवाले पज़ जाएंगी तो इसको नियम मनाना थोड़ा भेवकूफी लगता है जैसे की लड़की बोल देगी के मेर को देखा है तो लड़के को पकड़के जयल में डाल देगी क्या बहुदापन है लड़की अगर बोल लिये तो उसकी बास सुनो यह यह तो जैल में डाल दो यह तो एक तरी से नियम फाल तून मिसी जुद निया ना अरे को ने आर बाहर देख लो यार एक बार अशनों गयार समय आया नियम कानून समझ गया तो ए क्रशे क की बहक्ते नियृण अरटिकल में यह राज्य की नीती निर्दे सकता तो जिसमें बोला कौन से आटकल में ङ जुन सांती बार गैरा क्रिकल बात करी घूए उनि तुकह मारा था तो ने है हाँ अँ ऐसे चालू निलिए सग्रान हो यहां दिन भी तरिक ASY सब्सक्राइब करें कि उतिन पताया तो था कि 51 में सब्सक्राइब वैसे तो 36 से लेकर 51 तक है ठीक है नहीं पैटीस से क्या बना है अच्छी बात है अच्छी बात है में होती है कि बाते संविधान के नुच्छे दिक्यावन में अंतराष्ट सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए राज्य के नीती निर्देशत तत्व में क्या बताए गया कि जो राज्य की निर्देशत तत्व होते क्या है की निच्छे की अंने सब्भीधान के दोरह कि राज्य के इंदर राज्य की पावर्स आप भी लोग जाए है तो अंतुराश्टति यह ini ha और अपना भी काम है कि तुम मोदी जी जो कि हमारे देश के परधान मंत्री रोज जाके क्या ब्रिटेन का बोल भूल कि तुमिए बंद की निर्देशक तातु निर्देशक निर्देशक तो हम ना üzलस्तरे है कुछ नहीं सब्सक्राइब हें हैं, कि तुम्हारी कोई ऐसी नीती बन जाए जैसे नीती अभी मैंने बताया था उसके लिए मालदीब के लिए सुने थी ना मालदीब का तूरिजम खतम कर रहे हो मालदीब उसके चक्कर में चाइना से मिल गया एक छोटी सी गलती की वज़े से कि उसमें क्या बोलते हैं हिंद मासागर के बॉर्डर तक चाइना पहुच रहा है छोटी सी गलती से अगर वह फोटो वायरेल नहीं होती और मालदीब को खड़ी खोटी नहीं सुनाते तो अज मालदीब हमारे साथ होता निन्नू साधीस हो चोटा था बिंदी की तरह है कभी अपनी यूज़के लगा सकते थे लेकिन उसको दिखाए तो किसी काम का नहीं हो किसी के इमान पर आतरक्त होगे तो बंदा थोड़ी तो है समझा रहा है किसी के जीने का रास्ता चिल लोगे तो रुके का थोड़ी मैं तुम्हारा सोर्चन हो तो सैलोगे लेकिन तुमारा तुमारा दमाने लग जाओ जाओ तो तुम बचने की कोशिशिश करोगे ना सबढ़ जा रहा है क्योंकि अन्त और मालदीप की जान उनकी अर्थववस्ता पर अर्थववस्ता किस पर टिकी ती तूरिजम पर वहां पर लोग घूमने आते हैं हनीमून मनाने आते हैं फोट लड़का बोले तो इना घंदा फी लोको सोच करेंगे हम समझनी पाते कि लड़क्यां गाना गारी तो गंदा नहीं हो सकता लेकिन अब लड़का बोले छाथी क्या के लग जा तो किने घंशी और इसका मतलव इसका में गधे कुछ भी इसका फुप बना बना देते हैं पू करके और तुको भी नहीं पता लगता है वो भी नास तीन गानों पे लेकिन हाकिकत यह कल्चर के ऐसी क्तैसी कर रहे हैं लगता हैं बड़ा मजा कर रहे हैं हाकिकत में भासा वो सब्सक्राइब कर दो सुन रहे हो यही है चलो भाई अब बाक